जय हिंद, स्वागत है आपका इस youtube channel learn till life पे। अगर आप किसी भी डिफेंस एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं लाइक NDA, CDS, AFCAT, AIRFORCE, Navy या इंडियन COAST GUARD, तो ये सेशन आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी, क्योंकि इसमें General Knowledge का क्विज कराया जाता है जिसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं और प्रीवियस ईयर भी क्वेश्चन होते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले वीडियो लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में जाके जय हिंद कमेंट जरूर कीजिएगा। सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है, Who discovered the radioactive element radium? यानी जो रेडियम है वो क्या है, एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट है, तो उसके खोज किसने किया वो पूछा जा रहा है। ऑप्शन आपके सामने है, ऑप्शन ए है आइजक न्यूटन, ऑप्शन बी है अल्बर्ट आइंस्टीन, ऑप्शन सी है बेंजामिन फ्रैंकलिन और ऑप्शन डी है मैरी क्यूरी। देखिए अगर आपको आंसर पता होगा तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। सपोज क्वेश्चन नंबर वन हो गया, इसका आंसर जो भी होगा आप ब्रैकेट में डाल के कमेंट कीजिएगा, इससे आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। तो चलिए इसका आंसर डिस्कस करते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, मैरी क्यूरी। ठीक है, मैडम क्यूरी जिनका मतलब मैरी क्यूरी नाम था, उन्होंने क्या किया था, रेडियो एक्टिव जो एलिमेंट है जिसका नाम रेडियम है उसका खोज उन्होंने किया था। ठीक है, और जो मैरी क्यूरी थी इनको फिजिक्स और केमिस्ट्री दोनों में उनको क्या किया गया था, नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया था। ठीक है, फिजिक्स और केमिस्ट्री दोनों में उनको नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया था। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, व्हाट इज बेकिंग सोडा? पूछा जा रहा है कि बेकिंग सोडा क्या होता है। तो ऑप्शन आपके सामने है, ऑप्शन ए है पोटेशियम क्लोराइड, ऑप्शन बी है पोटेशियम कार्बोनेट, ऑप्शन सी है पोटेशियम हाइड्रोक्साइड और ऑप्शन डी है सोडियम बाइकार्बोनेट। तो इसका करेक्ट आंसर डिस्कस करते हैं। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी, सोडियम बाइकार्बोनेट होता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, बेकिंग सोडा बोलते हैं। क्या होता है, सोडियम बाइकार्बोनेट। इसका फुल फॉर्म का बात करें तो क्या होता है, N A H C O three. ठीक है, N H C O three sodium bicarbonate होता है, और जिसको हम लोग बेकिंग सोडा भी बोलते हैं। बेकिंग सोडा का यूज किस लिए किया जाता है, तो खाना मतलब खाना बनाने में उसका यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, the Saturn rings were discovered. जो सैटर्न रिंग है, यानी कि आप देखे होंगे जब सोलर सिस्टम के बारे में पढ़ रहे होंगे तो मतलब सोलर सिस्टम में जो सैटर्न होता है, जो सैटर्न मतलब वो प्लेनेट होता है, उसके ऐसे साइड में रिंग होता है। क्या होता है, एक रिंग होता है। ठीक है, रिंग बना रहता है इस टाइप का। तो वही पूछा जा रहा है कि उसका खोज किसने किया था। तो ऑप्शन आपके सामने है, ऑप्शन ए है कॉपरनिकस, ऑप्शन बी है न्यूटन, ऑप्शन सी है गैलीलियो और ऑप्शन डी है नन ऑफ दिस। तो चलिए इसका आंसर डिस्कस करते हैं। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, गैलीलियो जो थे ना, उन्होंने क्या किया था, सैटर्न के साइड में जो रिंग है, जो सैटर्न ये हो गया, सैटर्न प्लेनेट हो गया, तो इसमें से रिंग टाइप का बना हुआ था। ठीक है, एक रिंग टाइप का ऐसे बना हुआ है, तो इसका खोज उन्होंने किया था। किसने, गैलीलियो ने। So C the correct answer. Next question आपके सामने है, Sarojini Naidu was elected Congress president at. जो सरोजिनी नायडू थी उनको कांग्रेस का प्रेसिडेंट कब चुना गया था वो पूछा जा रहा है।
ऑप्शन आपके सामने है, ऑप्शन ए है हरिपुर 1938, ऑप्शन बी है बॉम्बे 1934, ऑप्शन सी है मद्रास सेशन 1927 और ऑप्शन डी है कानपुर सेशन 1925। तो इसमें से किस सेशन के टाइम जो सरोजनी नायडू थी उनको क्या किया गया था, कांग्रेस का प्रेसिडेंट कब चुना गया था वो पूछा जा रहा है। तो बात करते हैं इसके करेक्ट आंसर का, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, कानपुर का जो सेशन हुआ था 1925 के टाइम में, 1925 ईस्वी में क्या हुआ था, जो कानपुर के सेशन हुआ था उस टाइम सरोजनी नायडू को क्या किया गया था, कांग्रेस का प्रेसिडेंट चुना गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, हेवी वाटर इज, जो हेवी वाटर होता है वो क्या होता है। ऑप्शन आपके सामने है, ऑप्शन ए है ड्यूटेरियम ऑक्साइड, ऑप्शन बी है पी एच सेवन, ऑप्शन सी है रेन वाटर और ऑप्शन डी है ट्रिटियम ऑक्साइड। तो देखिए जो हेवी वाटर होता है वो पूछा जा रहा है कि इसमें से कौन सा होता है हेवी वाटर। तो डिस्कस करते हैं इसके करेक्ट आंसर को, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जो ड्यूटेरियम ऑक्साइड होता है जिसका फुल फॉर्म होता है डी टू ओ, ठीक है, इसको ड्यूटेरियम ऑक्साइड बोलते हैं, ठीक है। तो उसी वही क्या होता है, हेवी वाटर होता है, ठीक है, उसी को हम लोग हेवी वाटर भी बोलते हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन आपके सामने, the states of Manipur, Tripura and Meghalaya were formed in. जो स्टेट्स है मणिपुर, कौन कौन सा स्टेट, मणिपुर, त्रिपुरा एंड मेघालय, वो कब मतलब इनका फॉर्मेशन कब हुआ था वो पूछा जा रहा है। ऑप्शन आपके सामने है, ऑप्शन ए है द ईयर 1972, ऑप्शन बी है द ईयर 1975, ऑप्शन सी है द ईयर 1976 और ऑप्शन डी है द ईयर 1977। तो इनमें से करेक्ट आंसर को चूज करना है। तो आइए डिस्कस करते हैं इसके आंसर को। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, 1972 में क्या किया गया था कि जो मणिपुर है, ठीक है, मणिपुर, त्रिपुरा और मेघालय, इन तीन स्टेट का फॉर्मेशन हुआ था, ठीक है। कब हुआ था, तो 1972 में, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, which of the following memory is non volatile. Option आपके सामने, ऑप्शन ए है एस रैम, ऑप्शन बी है डी रैम, ऑप्शन सी है रोम और ऑप्शन डी है ऑल ऑफ द अबव। पूछा जा रहा है कि इनमें से नॉन वोलेटाइल कौन सा है, ठीक है। ये कंप्यूटर से मतलब रिलेटेड क्वेश्चन है, तो इससे भी रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं, ठीक। तो पूछा जा रहा है कि देखिए एक वोलाटाइल होता है, तो जितने भी रैम होते हैं वो क्या होते हैं, वोलाटाइल होते हैं। क्या होते हैं, वोलाटाइल। वोलाटाइल में क्या होता है, रैम जितना आता है। देखिए यहाँ पे रैम कौन कौन सा है, तो देखिए एस रैम है, डी रैम है, ये सारा क्या है, रैम है। तो जो रैम नहीं होगा वही ना नॉन वोलाटाइल होगा। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी, ठीक है। जो रोम होता है, रोम का फुल फॉर्म का अगर हम बात करें तो क्या होता है, रीड ओनली मेमोरी। क्या होता है, रीड ओनली मेमोरी, ये इसका फुल फॉर्म होता है। और रैम का फुल फॉर्म बात करें तो रैम का फुल फॉर्म क्या होता है, तो रैंडम एक्सेस मेमोरी। क्या होता है, random access memory, random access memory इसका फुल फॉर्म हो जाता है, रैंडम एक्सेस मेमोरी, ठीक है।
आई होप समझ गए होंगे। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन आपके सामने है, monazite is an ore of. देखिए मोनाजाइट जो होता है वो एक ओर होता है, तो वही पूछा जा रहा है कि किस चीज़ का वो ओर होता है। ऑप्शन आपके सामने है, ऑप्शन ए है टाइटेनियम, ऑप्शन बी है जिक्रोनियम, ऑप्शन सी है आयरन और ऑप्शन डी है थोरियम। तो आइए बात करते हैं इसके करेक्ट आंसर का। करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन डी, जो थोरियम होता है इसका ही ओर होता है मोनाजाइट। क्या मोनाजाइट क्या होता है, किसका ओर होता है? तो थोरियम का होता है। तो D is the correct answer. Next question आपके सामने है, the radiant energy received by the earth and its atmosphere from the sun is called. देखिए जो एनर्जी होता है रेडिएंट एनर्जी, वो अर्थ द्वारा क्या किया जाता है, रिसीव किया जाता है, यानी प्राप्त किया जाता है, और अर्थ और उसके एटमॉस्फेयर द्वारा, किससे? तो सन द्वारा। तो वही पूछा जा रहा है कि उस एनर्जी को हम लोग क्या बोलते हैं, रेडिएंट एनर्जी को। ऑप्शन आपके सामने है, ऑप्शन ए है इंसुलेशन, ऑप्शन बी है आइसोथर्म और ऑप्शन सी है आइसो एनर्जी और ऑप्शन डी है अल्वेडो। तो इसमें से मतलब कौन सा होता है जिसको मतलब जो सन द्वारा एनर्जी रिसीव किया जाता है पृथ्वी और उसके वातावरण द्वारा, वही पूछा जा रहा है। तो करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन ए, जो उसको हम लोग इंसोलेशन बोलते हैं, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं? इंसोलेशन। मतलब जो एनर्जी अर्थ और उसके एटमॉस्फेयर द्वारा रिसीव किया जाता है और वो किसके द्वारा आता है एनर्जी, तो सन के द्वारा, ठीक है, तो उसको हम लोग इंसोलेशन बोलते हैं। So D is the correct answer. अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ और इस सेशन का लास्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन है in which year America joined the second world war. जो द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था, ठीक है, सेकेंड वर्ल्ड वार, उसमें अमेरिका ने कब भाग लिया था वो पूछा जा रहा है कि उसमें अमेरिका कब जुड़ा था। तो ऑप्शन आपके सामने है, ऑप्शन ए 1939, ऑप्शन बी है 1949, ऑप्शन सी है 1941 और ऑप्शन डी है 1942। तो आइए डिस्कस करते हैं करेक्ट आंसर। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। कब हुआ था? तो अमेरिका जब वर्ल्ड वार हुआ था, सेकेंड वर्ल्ड वार, उसमें अमेरिका ने 1941 में पार्टिसिपेट किया था। तो C is the correct answer. तो आज का सेशन यहीं पे समाप्त हुआ। आई होप सेशन आपको पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जाके जरूर कर दीजिए। मिलते हैं फिर अगले सेशन में। जय हिंद।